जय माता दी फ्रेंड्स, हम शुरू करते हैं अब सैनिक, इससे सैनिक स्कूल के बारे में। इससे पहले हमने राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल्स की बात की थी। अब हम सैनिक स्कूल में जो इम्पोर्टेंट जो है डेटा है उसके बारे में हम पढ़ेंगे कि ये जो स्कूल हैं वो किस लिए खोले गए थे, इनमें किस तरीके से आरक्षण होता है, क्या इनकी प्रक्रिया है और इनका मोटो क्या है। तो शुरुआत करते हैं। तत्कालीन रक्षा मंत्री जो थे वी के कृष्णा मेनन ने सैनिक स्कूलों की स्थापना का विचार 1961 में दिया था। तो एक तो इनका मतलब कब बनाए गए थे वो ध्यान में रखेंगे। जैसे 1922 में शुरू किया था राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल, उसी तरीके उन्नीस तरीके से उन्नीस सौ इकसठ में सैनिक स्कूलों की स्थापना की गई थी। और किसके कहने पे की गई थी? तो रक्षा मंत्री वी के कृष्णा मेनन ने स्थापना की थी। उनका मतलब विचार आया था सबसे पहले। पूर्णतः आवासीय सैनिक स्कूलों में छात्रों को गुणात्मक गुणवत्तापूर्वक शिक्षा के साथ साथ उन्हें जीवन की उन सभी प्रणालियों से जोड़ने का प्रयास किया जाता है जहां वे सैनिक असैनिक सेवा के द्वारा समाज के उत्थान में अपनी भूमिका निभा सकें। कि ये आवासीय जो सैनिक स्कूल होते हैं इनमें बच्चों को इस तरीके से तैयार करना होता है कि वो कोई भी सेवा हो, सैनिक हो चाहे असैनिक हो, उन वो मतलब वो दे सकें, अपनी सेवाएं दे सकें समाज में। इनका जो मूल उद्देश्य है, जो कैडेट्स होते हैं, जो छात्र होते हैं, उनको एनडीए नेशनल डिफेंस एकेडमी में प्रवेश हेतु तैयार करना होता है ताकि वो होनहार अधिकारी बन सकें। तो जो सैनिक स्कूल होते हैं, मिलिट्री स्कूल्स में भी जो आवासीय विद्यालय होते हैं उनमें भी कैडेट्स तैयार किए जाते हैं। तो इनका उद्देश्य, जो मूल उद्देश्य होता है सैनिक स्कूलों का, वो होता है कि कैडेट्स तैयार करना एनडीए के लिए, अधिकारी तैयार करना। विजन स्टेटमेंट के अगर हम बात करें तो वो है to upgrade the schools as modern public schools offering education to children to common of common man and to effectively use technology to integrate with the futuristic knowledge based society of emerging globalized world. तो इसमें यही है कि अगर जो स्कूल्स हैं, जो मॉडर्न जो पब्लिक स्कूल्स हैं, उनको अपग्रेड करना, मतलब बच्चों को अच्छी इफ़ेक्टिव नॉलेज देना, उनको ऐसी एजुकेशन प्रोवाइड करना ताकि वो जो उनकी नॉलेज हो वो फ्यूचरिस्टिक हो, कि मतलब जो सोसाइटी में ग्लोबलाइज वर्ल्ड में उन वो कैसे हेल्पफुल हो सकती है उनकी नॉलेज, उस तरीके से उनको शिक्षा प्रदान करना। शैक्षिक सैनिक स्कूलों में प्रवेश प्रक्रिया जो होती है वो किस तरीके की होती है, तो ये कक्षा छः में प्रवेश होता है। जनवरी माह में कक्षा छः में लिखित वस्तु वस्तुनिष्ठ व मौखिक जो होता है साक्षात्कार होता है, इंटरव्यू टाइप में वो परीक्षा ली जाती है तथा चिकित्सीय जांच होती है, मेडिकल टेस्ट होता है, मतलब उनके आधार पर प्रवेश दिया जाता है कि मतलब रिटर्न भी होता है, ऑरली भी पूछा जाता है।
इंटरव्यू टाइप का, और साथ ही साथ में उनकी मेडिकल भी होती है, जांच भी होती है। तो छात्र की जो आयु होती है वो दस वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए और ग्यारह वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए जब उसका एडमिशन होता है, क्योंकि वो कक्षा छः में प्रवेश लेते हैं बच्चे का। और गणना एक जुलाई से की जाती है मतलब एक जुलाई से उसकी डेट ऑफ बर्थ की गणना की जाती है और उस हिसाब से दस वर्ष से कम नहीं होना चाहिए और ग्यारह वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए, मतलब इसके बीच का होना चाहिए बालक। परीक्षार्थी पाँचवीं कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए, क्योंकि छठी के लिए ज़रूरी है भाई, कक्षा छः में प्रवेश के लिए कक्षा पाँच में उत्तीर्ण होना चाहिए। कक्षा अगर नाइन्थ में प्रवेश के समय पे उसकी जो उम्र है वो तेरह से चौदह वर्ष की आयु होनी चाहिए। तो ये थी आयु, मतलब कौन सी क्लास में आपको एडमिशन लेना है। अगर सिक्स्थ में लेना है तो टेन इलेवन के बीच और उसी तरीके से थर्टीन फोर्टीन के बीच में नाइन्थ में। प्रवेश प्रक्रिया में आरक्षण की अगर हम बात करें तो सिक्सटी सेवन परसेंट सीटें राज्य के मूल निवासियों के बच्चों के लिए आरक्षित रहती हैं। थर्टी थ्री परसेंट जो सीटें हैं वो सभी राज्यों के बच्चों के लिए होती हैं, मतलब सिक्सटी सेवन जो होती हैं वो मूल निवासियों के लिए, मतलब वहाँ के निवासियों के लिए होती हैं, और तैंतीस परसेंट सभी राज्यों के लिए होती हैं। पच्चीस परसेंट रक्षा कर्मियों के बच्चों के लिए जो भूतपूर्व सहित, मतलब जो पहले रिटायर्ड जो हैं उनके बच्चों को भी इसी में इंक्लूड किया जाता है पच्चीस परसेंट में, और बाकी के जो रक्षा कर्मियों के बच्चे होते हैं उनको, और पंद्रह परसेंट एस सी के लिए और सात पॉइंट पाँच परसेंट एस टी के लिए। अब अगर सैनिक स्कूलों के प्रबंधन की बात करें तो वो प्रबंधन किस तरीके से होता है कि एक सैनिक स्कूल सोसाइटी होती है, उसके नीचे नियामक बोर्ड काम करता है, बोर्ड ऑफ गवर्नर बीओजी कहते हैं, उसके नीचे कार्यकारी समिति काम करती है, एग्जीक्यूटिव कमेटी, उसके बाद नीचे काम करती है local board of administration LBA, स्थानीय प्रशासन बोर्ड काम करता है। अब इनकी अगर हम बात करें तो इनमें इनका जो नियामक बोर्ड जो होता है, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स, उसके अध्यक्ष होते हैं रक्षा मंत्री, उपाध्यक्ष होते हैं सैनिक स्कूल मंत्री और सदस्य होते हैं चौदह, पदेन सदस्य होते हैं मुख्यमंत्री या शिक्षा मंत्री, जो भी राज्य का जो होता है वो पदेन सदस्य होता है इसका। साथ ही साथ कार्यकारी समिति जो होती है इसकी जो नीचे होती है एग्जीक्यूटिव कमेटी काम करती है, उनके जो सभापति होते हैं वो रक्षा सचिव होते हैं, सचिव जो होते हैं वो मानद सैनिक स्कूल सोसाइटी सचिव होते हैं और सदस्य होते हैं इसमें सात। इसके नीचे कार्यकारी समिति के नीचे होती है एलबीए, स्थानीय बोर्ड प्रशासन board, local board of administration, इसके अध्यक्ष होते हैं मेजर जनरल स्कूल क्षेत्र का और सदस्य सात होते हैं, सचिव स्कूल का प्राचार्य होता है। इसी के साथ अगर हम बात करें विद्यालय स्तर के अधिकारी की बात करें तो वो उसके अंडर में आता है प्राचार्य, कर्नल, लेफ्टिनेंट कर्नल के समकक्ष होता है। उसके बाद आता है उप प्राचार्य, हेडमास्टर, मेजर के समकक्ष होता है जो, और उसके जो अंडर में आता है वो पंजीयक, मेजर कैप्टन के समकक्ष होता है। तो ये विद्यालय स्तर के अधिकारी हैं।
तो ये भारत में के जो सैनिक स्कूल हैं, वो वर्तमान में 28 सैनिक स्कूल संचालित हैं। जिस तरीके से मैंने बताया था, राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल फाइव है तो उसी वर्तमान में 28 सैनिक स्कूल संचालित हैं। सैनिक स्कूलों की स्थापना रक्षा रक्षा मंत्रालय भारत सरकार द्वारा की जाती है, वह राज्य सरकारें मिलकर करती हैं। इसलिए ये स्कूल दोनों के क्षेत्राधिकार में आते हैं। मतलब इनका जो कंट्रोल होता है, वो रक्षा मंत्रालय भारत सरकार का भी होता है, साथ ही साथ राज्य सरकारों का भी होता है। इनका संचालन सैनिक स्कूल सोसाइटी द्वारा किया जाता है, जैसा कि अभी मैंने बताया था, उनके अधिकारियों की जो हमने बात की थी इससे पहले तो वो करती है, सैनिक स्कूल सोसाइटी करती है इनका, इसका संचालन। पहला सतारा महाराष्ट्र तेईस जून 1961 में शुरू किया गया था, जैसा कि मैंने बताया 1961 से शुरुआत हुई थी, स्थापना हुई थी का विचार आया था। तो अट्ठाईसवां जो था वो पास पासीघाट जिला पूर्वी सियांग, मतलब जो सैनिक स्कूल है अट्ठाईसवां, वो पासीघाट जिला पूर्वी सियांग में अरुणाचल प्रदेश में अगस्त 2018 को खोला गया था। गोवा, तेलंगाना, सिक्किम, मेघालय, त्रिपुरा, इनमें कोई सैनिक स्कूल नहीं है। साथ ही साथ हम बात करें भारत का पहला सैनिक स्कूल तो यू, वो यूपी के लखनऊ में 1960 को खोला गया था। तो कहने को तो ये इससे भी पहले 1961 में जो ये सतारा महाराष्ट्र में खोला गया था, इससे भी पहले खोला गया था। लेकिन जो अभी सैनिक स्कूल सोसाइटी का भाग नहीं है अब ये जो यूपी लखनऊ वाला जो सैनिक स्कूल है, इसी स्कूल में पहली बार अप्रैल 2018 का जो सेशन था, इसमें एक लड़की को प्रवेश दिया गया था। मतलब ये वैसे आवासीय जो विद्यालय हैं, इनमें कैडेट्स तैयार होते हैं, छात्र पढ़ते हैं, सिर्फ लड़कों के लिए हैं। लेकिन इस स्कूल में जो यूपी वाला लखनऊ वाला है, इसके अंदर सैनिक स्कूल के अंदर अप्रैल 2018 को सबसे पहले पहली बार मतलब लड़की को प्रवेश दिया गया था। राजस्थान में सैनिक स्कूलों की बात करें कि किस तरीके का ढांचा है, तो राजस्थान का पहला सैनिक स्कूल चित्तौड़गढ़ में 7 अगस्त 1961 को स्थापित किया गया था। दूसरा दोरासर झुंझुनू में 1 अप्रैल 2018 को स्थापित किया गया था। तो जो चित्तौड़गढ़ और झुंझुनू में है, चित्तौड़गढ़ वाला 1961 में और झुंझुनू वाला दो एक अप्रैल 2018 को प्रारंभ किया गया था। प्रतिवर्ष सैनिक स्कूलों में 130 से लेकर 160 तक कैडेट्स एनडीए के लिए भेजे जाते हैं। दो या तीन अध्यापकों को राष्ट्रीय अवार्ड के लिए मतलब राष्ट्रपति देता है, वहाँ पे भेजे जाते हैं। इसका ध्येय जो अगर वाक्य है उसकी बात करें, जैसे राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल में था जो अभी जो रिसेंट चल रहा है सीलम परम भूषणम, तो उस तरीके इसका वाक्य है बुद्धिमत्ता पराक्रम देशभक्ति, अर्थात गरिमा और पराक्रम के साथ में संतुलित व्यक्तित्व का विकास। अंग्रेजी माध्यम लेकिन हिंदी अनिवार्य विषय के रूप में इसमें पढ़ाया जाता है। सैनिक स्कूलों में इसमें शिक्षण शुल्क लिया जाता है, लाइक राष्ट्रीय military school. Indian army public school IAPS की बात करें तो स्थापना देश के विभिन्न सैनिक छावनियों में की गई थी इन, इन स्कूलों की, और इनका जो प्रबंधन है वो कौन करता है? आर्मी वेलफेयर एजुकेशन सोसाइटी द्वारा किया जाता है और उद्देश्य इनका है भारतीय सेना के कार्मिकों के बच्चों को शिक्षा उपलब्ध कराना। इंडियन आर्मी पब्लिक स्कूल जो है, वो सबसे बड़ा मतलब फ्लैगशिप आर्मी पब्लिक स्कूल कौन सा है? धौला कुआं दिल्ली वाला। वो एकमात्र फ्लैगशिप आर्मी स्कूल है। सो, ये थोड़ा सा डाटा याद रखेंगे friends. Hope you like it. If you like it please press the like button, subscribe the channel and put your views in comment box. So thank you.